Hello guys, Traction Docks में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Honda Activa 7G के Sports Edition के बारे में। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले आप लोगों ने डिज़ाइन इसका देख लिया होगा। अगर आपने मेरी पहले की कोई भी वीडियो नहीं देखी तो आपको सबसे पहला सवाल यही आएगा कि भाई इसका डिज़ाइन क्यों अलग लग रहा है देखने में। वो ऐसा इसलिए है क्योंकि गाइस इस बार Honda Activa 7G का जो Sports Edition आने वाला है ना, जो कि आज तक कभी नहीं आया, वो कॉम्पिटिशन देने वाला है बाकी मैक्सी स्कूटर्स और स्पोर्ट्स स्कूटर्स को। अब जैसे ओला का स्कूटर ले लो टॉप वाला, एस वन प्रो की जो सेकंड जनरेशन आई है अभी, उसकी Top Speed 120 किलोमीटर पर आवर की है। इसी के साथ साथ परफॉर्मेंस और डिज़ाइन वाइज भी वो ऐसा लगता है कि हाँ ओला की डिज़ाइन थोड़ी रेट्रो है, मगर एथर या कोई भी सिंपल वन या किसी भी और कंपनी को ले लो तो फ्यूचरिस्टिक सा डिज़ाइन लगता है और स्पोर्ट्स वाला डिज़ाइन लगता है जो नॉर्मल से हटके जो स्पोर्ट्स वाली ऑडियंस है, जो परफॉर्मेंस वाली ऑडियंस है, उनको पसंद आता है, तो उनके लिए स्कूटर होने वाला है। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कुछ इसी तरह से होगा। और इसी तरह से अगर Top Speed के बारे में बात करें ना, 120 किलोमीटर पर आवर की Top Speed होने वाली है। तो जो स्पोर्ट्स के फ़ैन है, ज़्यादा पावर परफॉर्मेंस के फ़ैन है, उन लोगों को स्कूटर काफ़ी पसंद आएगा, उन लोगों के लिए होंडा ये स्कूटर लेके आ रहा है। ठीक है, अब इसके बाद गाइस बात कर लेते हैं, इस, ठीक है, इसकी Top Speed तो काफ़ी अच्छी है, मगर इसकी Mileage का क्या। तो देखो गाइस, पेट्रोल स्कूटर है, 160 सीसी का स्कूटर होने वाला है, तो जो इसकी Mileage है ना अप्रॉक्सीमेटली 45 टू 50 किलोमीटर पर लीटर की क्लेम करेगा होंडा, लेकिन जो रियल वर्ल्ड आपको असली में Mileage चलाने को देखने को मिलेगी ना, वो होने वाली है अराउंड 35 से 40 के आसपास। वो आपके चलाने के तरीके पर भी डिपेंड करता है, और कितना ज़्यादा आप एक्सेलरेटर के साथ चलाते हो, कितनी ब्रेकिंग करते हो, बहुत सारे फैक्टर्स आ जाते हैं। ठीक है, वो तो आपके पर्सनल डिपेंड करेगा, लेकिन Honda 45 टू 50 किलोमीटर पर लीटर की Mileage क्लेम करेगा। ठीक है, आगे पीछे अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे, दोनों साइड ही आपको डिस्क ब्रेक्स देखने को मिल जाएंगे। हाँ, आगे टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन होंगे, वहीं पे पीछे डुअल स्प्रिंग वाले सस्पेंशन होंगे हाइड्रोलिक। ठीक है, अब इसी के साथ साथ गाइस बात कर लेते हैं इसकी प्राइसिंग की, कि मतलब किस प्राइसिंग में आने वाली है। देखो, एक लाख बीस से एक लाख पच्चीस हज़ार के आसपास आएगी Ex-Showroom प्राइसिंग में, और ऑन रोड प्राइसिंग इसकी 1,40,000 से आसपास चली जाएगी। अब वो स्टेट पर डिपेंड करता है, इंश्योरेंस, रोड टैक्स, आरटीओ वगैरह ये सारी चीज़ों को मिला के इस हिसाब से प्राइसिंग डिसाइड होगी। वो तो आपको लॉन्च होने के बाद शोरूम में जाके ही पता करना पड़ेगा आपके स्टेट में क्या प्राइसिंग है। ओके, अब इसके बाद Colour Variants की बात कर लेते हैं। रेड आएगा, इसी के साथ साथ ब्लू आएगा और ब्लैक कलर आएगा, इसी के साथ ही ग्रे आएगा। ये चार कलर्स तो फिक्स हैं। अगर इसके साथ होंडा को कुछ अलग से एडिशनल कलर्स देने होंगे तो वो दे देगा, लेकिन कंफर्मेशन एक तरह से आप मान सकते हो डिमांड जो है इंडिया में इन्हीं कलर्स की ज़्यादा है। इंस्ट्रूमेंट पैनल आपको पूरी तरीके से डिजिटल देखने को मिल जाएगा इसमें। और अगर बात करेगा इसकी Launch Date की तो 2024 की स्टार्टिंग में जनवरी के महीने में ये लॉन्च हो जाएगा। आज की वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। इनमें से किसी भी एक वीडियो को देख के एंजॉय कर सकते हो गाइस। बाय।